पांच नियमों के इस खंड में संपूर्ण ब्रह्मांड को बुद्ध संदेशों के सार के रूप में नियमों से संचालित होता हुआ देखते हैं, मगर इन सब के बावजूद एक बड़ा समूह इन सब का कारण ईश्वर, परमेश्वर या खुदा के चमत्कार को माना जाता है। तो अब यहां पर कौन चला रहा है इस जगत को या इस जीवन को? इसमें दो वर्गों के विचार प्रमुखतः उभर कर आते हैं। पहला वर्ग वह जो इस जगत व जीवन को नियमों के कारण स्वचालित मानता है, और दूसरा अब भी जिद पकड़े हुए है कि एक रहस्यमय चमत्कारिक शक्ति ईश्वर को इसका कारण माने हुए है। तो कई लोग ईश्वर की अवधारणा से इतने चिपके हुए क्यों हैं? जहां पर इस जगत को अपने समक्ष घटित होता हुआ देखते हैं, हमारे सामने यह नियम घटित होते हैं और हम यह भी देखते हैं कि इन नियमों में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया जा सकता है। हमारे सामने घटित होने वाली घटनाओं को नजरअंदाज कर हम उस ईश्वर जैसी चमत्कारिक शक्तियों पर विश्वास करते हैं। न किसी ने उस ईश्वर को अपनी आंख से कुछ करते हुए भी देखा। उस ईश्वर को बिना देखे उसके चमत्कारिक भावों का वर्णन करते हैं और जो नियमों के कारण हमारे आंखों के समक्ष हो रहा है उसे नजरअंदाज। आखिर ऐसा होता क्यों है? तथागत बुद्ध के संदेशों के जरिए समझें तो यह अज्ञानता के कारण होता है। बुद्ध के संदेशों के सार में इस जगत को स्वचालित माना जाता है और मुख्यतः यह पांच नियमों से संचालित है, जिसमें से पहला नियम utu-niyama, जिसे हमने पिछले वीडियो में समझा। दूसरा नियम जिसे bija-niyama कहा जाता है, जिसे हम इस वीडियो में समझेंगे, और बाकी के तीन नियम जिसमें citta-niyama, kamma-niyama और dhamma-niyama है, जिन्हें आगे आने वाले वीडियो में समझा जाएगा। तो bija-niyama का संचालन हम जीवों में देखते हैं कि धरती के ऊपर उपस्थित सभी जीव जंतु कोई ईश्वर की इच्छा या दया से संचालित नहीं होते हैं, बल्कि ये नियमों से संचालित होते हैं और इन्हीं नियमों को Bija Niyama के रूप में कहा गया है। Bija Niyama का संचालन हम सभी जीवों में देखते हैं। प्रकृति में हम बीजों के विशिष्ट व्यवहार को देखते हैं कि किस प्रकार से किसी बीज में विशिष्ट परिस्थितियों में अंकुरण की क्षमता होती है। अगर इसी का विस्तार आज के आधुनिक वैज्ञानिक युग में किया जाए तो हम इसे आनुवंशिकी के लक्षणों में समझ सकते हैं। और यह बीजों के अंकुरण के व्यवहार से लेकर पौधों के पत्तियों, फूलों और फलों के विशेषताओं को नियंत्रित करता है और इन्हीं विषयों से जुड़े उदाहरणों को तथागत बुद्ध संयुक्त निकाय के उपासक वर्ग में कहते हैं। ये काम बार-बार होते हैं, जैसे बीज बोना, वर्षा होना, खेत जोतना, उपज होना। तो बुद्ध यहां पर कहते हैं कि कृषक बार-बार बीजों को बोते हैं और उनके द्वारा उपज को प्राप्त करते हैं। ऐसा हम क्यों बार-बार करते हैं? क्योंकि हमें यह पता है कि इस बीज का स्पष्ट व्यवहार है कि इसे बोने के पश्चात यदि यह गेहूं का बीज होगा तो यह गेहूं का दाना ही पैदा करेगा। इसमें किसी को संदेह नहीं है। और इन्हीं विषयों का हमें खुद्दक निकाय में कई जगहों पर वर्णन मिलता है। अंकुर के फूटने में बीज की भूमिका है असाधारण और पृथ्वी तथा जल की साधारण। अतः इस प्रकरण में बीज है हेतु और पृथ्वी तथा जल है पचय। तो यहाँ पर इन सभी विवरणों का बड़ी बारीकी से निरीक्षण करने पर पता चलता है कि जैसे बीज को यदि विशेष परिस्थितियों में जल और पृथ्वी मिले तो अंकुरण की प्रक्रिया की शुरुआत हो जाती है। इसका अर्थ यदि बीज को सही परिस्थितियों में घटक उपलब्ध हों तो यह एक पौधे को जन्म दे देता है। और ये घटनाएं बार-बार होती हैं और इन्हीं को Bija Niyama कहा जाता है। और फिर इनकी सटीकता के बारे में आगे कहा गया है कि जो जैसा बीज बोता है वैसा फल ले जाता है।
और फिर इन्हीं नियमों की विशेषताओं का जिक्र मिलिंद पन्हो नामक बौद्ध ग्रंथ में भिक्षु नागसेन राजा मिनेंडर के अंदर उत्पन्न शंकाओं का निवारण करते हुए इसी बीज नियम का उदाहरण देते हैं। वे कहते हैं कि बीजों की विविधता के कारण पेड़ एक जैसे नहीं होते हैं। अब भी जो लोग इस प्रकृति में जीवों में घटित होते हुए नियमों के आधार पर अपनी प्रज्ञा या बुद्धिमत्ता को विकसित कर लेते हैं, उन्हें धीरे-धीरे पूरे पांच नियमों का बोध होने लगता है और वे यथार्थ का दर्शन कर लेते हैं। और जो लोग अभी भी ईश्वर जैसी किसी चमत्कारिक शक्ति का भाव बनाए हुए हैं, वे अब भी भ्रम जाल में फंसे हुए हैं। अब इसे एक उदाहरण से समझते हैं कि प्रकृति में होने वाला बीज नियम ईश्वर की इच्छा से होता है या अपने नियमों से संचालित। जो लोग अब भी मानते हैं कि इस सृष्टि का कोई नियंत्रण करता है, जिसकी इच्छा से सभी जगत चल रहा है, वह जो चाहे वह कर सकता है। अब जैसे कोई व्यक्ति अपने खेत में नीम का बीज बोए और ईश्वर से प्रार्थना करे कि उसके खेत में गेहूं का पौधा उग जाए। देखिए, प्रश्न भले ही सोचने में साधारण लगे, मगर यह अपने आप में कई प्रश्नों का उत्तर दे देता है। और क्या यह संभव है कि वह व्यक्ति ईश्वर से प्रार्थना करे कि उसने जो अपने खेत में नीम का बीज बोया है वह गेहूं के खेत में बदल जाए? तो क्या ईश्वर यह कर सकता है? यहां पर गंभीर चिंतन मनन की बात है कि यह बीज क्या केवल ईश्वर की इच्छा से अपना व्यवहार बदल सकता है कि नीम का बीज गेहूं के पौधे के रूप में विकसित हो जाए? तो यहां पर हमारी प्रज्ञा या बुद्धिमत्ता इस बात का बोध कराती है कि बीजों का व्यवहार किसी के चाहने या प्रार्थना या पूजा पाठ से नहीं बदला जा सकता। यदि हम एक समय के लिए ईश्वर की संभावना को मान भी लें तो भी वह इन नियमों को बदल नहीं सकता।
यदि नीम का बीज बोया जाएगा तो नीम का ही पेड़ अंकुरित होगा, गेहूं का कदापि नहीं। तो यहां पर बोध के जरिए एक ज्ञान उपलब्ध होता है कि नियमों के व्यवहार को बदला नहीं जा सकता। यदि ईश्वर की संभावना है भी तो भी वह इसे बदल नहीं सकता। तो फिर दूसरी परिस्थिति उत्पन्न होती है कि ऐसे ईश्वर को मानने का क्या लाभ जो इन नियमों को बदल नहीं सकता। और जो लोग यह मानते हैं कि ईश्वर की पूजा पाठ से इन नियमों को बदला जा सकता है, तो हम ऐसा होता हुआ भी नहीं देखते हैं। तो क्या संभव है कि वह ईश्वर शक्तिमान हो? केवल प्रार्थना और इच्छा मात्र से नीम के बीज को गेहूं के फलों के रूप में बदल दे, और ऐसा जब नहीं हो सकता है तो ईश्वर जैसे व्यर्थ के प्रश्नों में भटकना क्यों? और बुद्ध यही कहते हैं कि जब यह जगत नियमों से संचालित है तो क्यों नहीं हम नियमों का चिंतन करें, क्यों नहीं हम नियमों को समझें, उनका बोध करें, तभी यथार्थ का दर्शन होगा और सत्य प्राप्त होगा। और इसी सत्य का विस्तार हमें संपूर्ण सत्य के मार्ग पर ले जाएगा। और इसी Bija Niyama का उदाहरण देते हुए संयुक्त निकाय के भिक्षुणी संयुक्त में कहा गया है कि जैसे कोई बीज खेत में बोने पर वह पृथ्वी का रस और चिकनाई इन दोनों को पाकर उगाता है, वैसे ही स्कंध, धातु और छह आयतनों का हेतु होने से यह अस्तित्व में आ जाता है और हेतु का प्राणाश होने पर इसका निरोध हो जाता है। यहाँ पर इस जीवित शरीर के बारे में कहा गया है, जिसे हम सभी जीवों के संदर्भ में समझ सकते हैं कि जिस प्रकार से किसी बीज को धरती व जल के कारण उगकर एक पौधे के रूप में हम देखते हैं, ठीक वैसे ही यह हमारा जीवित शरीर उत्पन्न होता है। तथागत बुद्ध के शब्दों में यह जीवित मनुष्य अपने स्कंधों, धातु और छह आयतनों की वजह से अपने अस्तित्व में आ जाता है।
यहाँ पर चार तत्व, यानी यह शरीर चार तत्वों से निर्मित है। पहला पृथ्वी, दूसरा जल, तीसरा अग्नि और चौथा है वायु। और पांच स्कंध। पहला रूप, जिसका अर्थ हमें शरीर के भौतिक आकार से लगाया जा सकता है कि यह रूप मूलतः चार तत्वों से बना है। और दूसरा वेदना, किसी भी संवेदना का अनुभव या तो वह सुखद है या तो वह दुखद है, और या तो न वह सुखद है और ना ही दुखद। तीसरा स्कंध संज्ञा, वे मानसिक प्रक्रियाएं जिनसे धारणाओं का निर्माण होता है, जिनसे पहचाना जाता है, जिनसे जाना जाता है। और फिर संस्कार, मानसिक गतिविधियां, वे सभी प्रकार की मानसिक अवस्थाएं जो हमारे विचारों और कार्य करने के लिए प्रभावित करती हैं। और पांचवा स्कंद विज्ञान। विज्ञान का अर्थ यहां पर चेतना से लगाया गया है कि जो हमारे अंदर होश का भाव है, जो हमें जागृत अवस्था में रखता है, और यही चेतना हमें विवेक का भी एहसास कराती है। तो हमारी जागृत अवस्थाओं में हमारी प्रतिक्रियाओं को हम चेतना से समझ सकते हैं। तो यह चेतना हमारी मानसिक और शारीरिक गतिविधियों पर आधारित होती है। और फिर आगे छह आयतन, जिसे षडायतन भी कहा गया है, जिसमें से पहला आंख, जिससे हमें दृश्य वस्तुओं का ज्ञान होता है, और दूसरा है कान, जिसका हम ध्वनि के माध्यम से अनुभव करते हैं, और तीसरा है नाक, जिसमें हमें गंध का एहसास होता है, और चौथा है जीभ, जहां से हमें स्वाद का अनुभव होता है, और पांचवा है त्वचा, शरीर, जहां से हमें स्पर्श का एहसास होता है। और इन पांच अंगों के अलावा बुद्ध छठे अंग के रूप में मन को मानते हैं और ये संपूर्ण षडायतन और पंच स्कंद और चार धातु ही हमारा वास्तविक अस्तित्व है। हमारा अस्तित्व केवल इन्हीं विषयों के कारण है और यह सभी विषय उत्पन्न होकर निरुद्ध हो जाते हैं। यह जीवन रूपी विषय ही अनित्य है। इन सभी विषयों का विखंडन ही यह मैं रूपी जीवन का अंत कर देता है। अतः इन सभी प्रतीत्य समुत्पाद रूपी विषयों का यथार्थ बोध ही हमें सही ज्ञान करा सकता है और इसी ज्ञान को बुद्ध विद्या कहते हैं। इसी विद्या का अभाव हमें इस जीवन के सत्य को समझने नहीं देता। तो इसी विद्या रूपी सत्य की श्रृंखला में अगले नियम, चित्त नियम, जिसमें मनुष्य के चित्त के स्वभाव का वर्णन किया गया है। तो इसी विशेष मानव रूपी चित्त के भावों को तीसरे नियम, चित्त नियम के सहारे जानेंगे। धन्यवाद।